अपिस से घर लोटने पर पती ने पाया कि घर बूरी तरा विक्रा हुआ है बच्चे बाहर अपने नाइट सूट में खेल रहे हैं उनकी खिलोने फैले हुए हैं डाइनिंग टेबल पर खाना खूला पड़ा हैं कप्रे शोफे और कुर्षियों पर लटके हुए हैं गीले तोलियों बिस्तर पर परे हैं अखवार यूही फैले हैं सोफे पर नमकीन कालीन पर बिख्री परी हैं रजाईयां बिस्तरे पर खुली हुई है रसोई में बरतन जुठे बिख्रे हुए कुर्षिया इधर उधर बातरूं गंदा पत्री गवरा गया उसे लगा कि पत्री बहुत बिमार तो नहीं है जब कमड़े में पहुचा तो देखा पत्री अराम से कुर्षी पर वेट कर पत्री का पढ़ रही है जैसे ही पत्री पनिगा पर यह मुस्क्रा कर बोली कहो कैसा रहा दिन अब बकाए पत्री ने पूछा क्या हुआ या क्या हाल बना रखा है पत्री का जवाब था तुम ओपीस से लोटने के बाद रोज पूछते हो ना कि मैंने अज क्या किया है तो आज मैंने कुछ नहीं किया है